नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Career Point ces में स्वागत है। दोस्तों आज हम सीखेंगे Pivot Table. Pivot Table insert का पहला ऑप्शन होता है। तो Pivot Table सीखने के लिए सबसे पहले हमने एक सीट बनाया है जिसमें नेम ऑफ पर्सन से है, डिपार्टमेंट है, आइटम नेम से है और सेल्स 2022 है कि 2022 में कितना का सेल्स किया है, 2024 में कितने का सेल्स किया है। जैसे राम है, मोहन है, विशाल है, डिपार्टमेंट इलेक्ट्रॉनिक्स है, गारमेंट्स है, फर्नीचर से है और आइटम नेम से है। सेल्स 2022 का रिकॉर्ड है, 2024 का रिकॉर्ड है। तो इस टेबल को हमें Pivot Table में कन्वर्ट करना है। तो इससे पहले मैं आपको बता दूं कि Pivot Table का प्रयोग किसी एक पार्टिकुलरली आइटम या पर्सन का डिटेल्स देखने के लिए किया जाता है। तो इसके लिए हमने इस सीट को सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद इंसर्ट में क्लिक किया, Pivot Table में जाके क्लिक किया। जैसे हमने Pivot Table में क्लिक किया, इस प्रकार का डायग्राम आया और हमने इस डायग्राम को ओके किया। जैसे हमने ओके किया, आप देखिए एक नया सीट कन्वर्ट होके आ गया। यहाँ आपको क्या करना है, जो सेल्स है 2022 इसे हमें हमेशा उठा के वैल्यू में रखना है। देखिए जो नंबर सिस्टम से होता है, जो न्यूमेरिकल से होता है, हमेशा वैल्यू में रखा जाता है, अर्थात Values वाले कॉलम में रखा जाता है। तो 2022 सेल्स को हमने यहाँ रखा। अगर 2024 को भी रखना चाहें हम यहाँ रख सकते हैं। और जो आइटम नेम्स है, आइटम नेम्स को हमने रो लेवल पे रखा, तो आप देखिए ये आइटम नेम्स आया और ये 2022 का सेल्स का रिकॉर्ड है, 2024 का है। आइटम नेम के जगह है हमने नेम ऑफ पर्सन्स रखा, तो देखिए आप आइटम नेम हुआ, नेम ऑफ पर्सन से हुआ, इस प्रकार का रिकॉर्ड बन के आता है। लेकिन हम यहाँ आइटम नेम को रिमूव कर देंगे, नेम ऑफ पर्सन्स रखेंगे। तो आप देखिए अशोक है, अशोक 2024 में इतना का सेल्स किया और 2022 में इतना का सेल्स किया। उसी प्रकार से गोपाल 2022 में सेल्स किया, 2024 में इतना का सेल्स किया। हाँ, अगर आप पार्टिकुलरली देखना चाहें तो इसके साथ फिल्टर का पॉइंट आया है। जैसे हमने फिल्टर में क्लिक किया, सेलेक्ट ऑल में क्लिक किया, किसी एक पार्टिकुलरली पर्सन में क्लिक किया, हमने ओके किया, तो आप देखिए जिसमें हमने क्लिक किया, टिक लगाया, उसी का डिटेल्स दिखा रहा है और दूसरे का डिटेल्स नहीं दिखा रहा।
अगेन हमने फिल्टर में क्लिक किया, यहाँ से क्लियर कर दिया, टोटल्स डिटेल्स आ गया। अगर हमें डिपार्टमेंट वाइज देखना है तो हमने डिपार्टमेंट में क्लिक किया, Report Filter में लाके हमने क्लिक कर दिया और Report Filter में जैसे क्लिक किया, आप देखिए ऊपर डिपार्टमेंट ऑल आया हुआ है। हमने इस फिल्टर में क्लिक किया और सेलेक्ट मल्टीपल आइटम्स में क्लिक किया, अनसेलेक्ट किया, किसी एक डिपार्टमेंट में क्लिक किया, ओके किया। तो यहाँ हम देखेंगे कि हमने फर्नीचर डिपार्टमेंट में क्लिक किया, फर्नीचर में जितने भी एम्प्लॉयज है सबका नाम आ गया। और ये जो एम्प्लॉयज है 2022 में कितना का सेल्स किया है, 2024 में कितना का सेल्स किया है। अगर हमें दो डिपार्टमेंट में टिक लगाया तो आप यहाँ देखेंगे दोनों डिपार्टमेंट में कितना एम्प्लॉयज वर्क कर रहा है और इसने टोटल सेल्स कितना किया है 22 में और 24 में कितना किया है। अगेन हमने फिल्टर में गए डिपार्टमेंट का और यहाँ अनसेलेक्ट कर दिया, ओके किया, आप देखेंगे टोटल का रिकॉर्ड बन के आया। यहाँ किसी एक पार्टिकुलर का हम डिटेल्स देख सकते हैं। अगर हमें 2024-24 का देखना है तो 22 को हम अनटिक कर देंगे। आप देखिए ये नेम ऑफ पर्सन्स हो गया, 2024 में कितना सेल्स किया, उसी प्रकार से 2022 का देख सकते हैं। इस प्रकार से आप Pivot Table में काम कर सकते हैं। इसी Pivot Table को समझने के लिए एक और हम सीट में जा रहे हैं। यह sheet as a salary sheet बना हुआ है, हम इसमें Pivot Table लगा के देखते हैं। इसके लिए भी हमने क्या किया, पूरा सीट को जितना क्रिएट किया हुआ है टोटल को हमने सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद इंसर्ट में गए, Pivot Table में जाके हमने क्लिक किया और ओके किया। जैसे हमने ओके किया, आप देखें एज अ सेम कन्वर्ट हो गया Pivot Table पे। फिर हमें यहाँ सेट करना है कि किस ऑप्शन को किस लेवल पे रखना है। तो सबसे पहले हमने नेम ऑफ एम्प्लॉयज को उठाकर रो लेवल पे रखा, तो आप देखिए नेम ऑफ एम्प्लॉयज का लिस्ट बनकर आ गया। उसी प्रकार से टोटल सैलरी, आपको एक चीज यहाँ ध्यान देना है, ये जो है ये अल्फाबेट्स है, ये भी अल्फाबेट्स है, लेकिन ये जितने भी एंट्रीज है ये टोटल न्यूमेरिकल्स है, नंबर सिस्टम है। ये चीज आपको हमेशा ध्यान देना है। मैं इसलिए नंबर सिस्टम या न्यूमेरिकल्स बता रहा हूँ क्योंकि कभी भी अगर आप कन्वर्ट करेंगे Pivot Table में, हमेशा आपको ध्यान देना है कि नंबर सिस्टम अर्थात न्यूमेरिकल्स को आप हमेशा वैल्यू वाले कॉलम्स में रखोगे। तो जैसे हमें टोटल सैलरी उठा के हमने Values में रखा, एज अ बेसिक सैलरी रखा, एचआर रखा एंड टोटल। आप देखिए उसी प्रकार से यहाँ टेबल बन के आ गया। अगर हमें ये चीज़ें नहीं चाहिए तो हम यहाँ अनटिक कर देंगे, ये रिमूव हो जाएगा। जैसे हमें इसमें टोटल सैलरी चाहिए, पीएफ चाहिए, ईएसआई चाहिए, जो भी ऑप्शंस में आप टिक लगाएंगे न्यूमेरिकल्स में वो आपका Values में ऐड होता रहेगा। किसी एक पार्टिकुलर पर्सन का देखना है तो उसके लिए आप फिल्टर में जाएंगे, अनसेलेक्ट करेंगे, किसी एक पर्सन पे क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, उसी का टोटल डिटेल्स दिखाएगा और दूसरे का डिटेल्स नहीं दिखाएगा। एंड अगेन आप फिल्टर में जाके क्लियर फिल्टर कर दें, टोटल डिटेल्स दिखा देगा। एंड अगर आप यहाँ डिजिग्नेशन को रखना चाहें तो यहाँ रख सकते हैं। अशोक है, हेल्पर है, उसी प्रकार से गोपाल है, क्यूए है, उसी प्रकार से गोविंद है, हेल्पर है, ये डिपार्टमेंट है। लेकिन इस प्रकार से अगर हम सीट को क्रिएट करते हैं थोड़ा समझने में दिक्कत होगा। इन that case हमने डिजिग्नेशन को उठा के Report Filter में रख दिया। एज अ सेम जैसे हम बैक सीट पे, इससे पहले सीट पे हमने बताया था कि अगर हमें यह किसी एक डिजिग्नेशन को देखना है तो इन that case हमें डिजिग्नेशन फिल्टर में जाना है और डिजिग्नेशन फिल्टर में जा करके सेलेक्ट मल्टीपल पे क्लिक करना है और अनसेलेक्ट जिस पे आप क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, उसी का डिटेल्स आपको दिखाएगा, अदरवाइज नहीं दिखाएगा। इन that case हमने सेलेक्ट ऑल किया, ओके किया, टोटल डिजिग्नेशंस दिखाया स्क्रीन में। तो इस प्रकार से Pivot Table का प्रयोग किया जाता है। Thank you for watching this video.